This is not a joke दोस्तों, bitcoin की ईटीएफ अप्रूव होने वाली है। गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं bitcoin ईटीएफ को लेके कुछ बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ है। उसके साथ बात करेंगे दोस्तों बोन की बहुत बड़ी लिस्टिंग अनाउंसमेंट कुकॉइन की। देख सकते हैं यहाँ पर कुकॉइन में बोन की लिस्टिंग बहुत जल्द हो जाएगा। इसके साथ बात करेंगे दोस्तों FLOKI Inu and classic luna coin को लेके क्या कुछ चल रहा है। अब भाई सबसे पहले क्रिप्टो मार्केट की कंडीशन एंड हालात के बारे में बात कर लेते हैं। अब देखिए दोस्तों, मुझे नहीं लगता कि ज्यादातर लोग अभी पैनिक है, वो पैनिक वाली सिचुएशन से लोग अभी निकल के बाहर आ चुके हैं। एंड आप एंड हम, हमारी पोर्टफोलियो चाहे कुछ कुछ रेड हो, कुछ कुछ ग्रीन हो, अभी भी उतना <laughs> रेड ही है, ग्रीन ज्यादा नहीं बने, बट उनमें कुछ कुछ कॉइन पॉइंट में हमें अच्छी खासी प्रॉफिट एंड पंप भी मिल चुकी है। हमने अच्छी खासी कैच की, मतलब एक करेक्ट टाइम पे हमने करेक्ट एंट्री एग्जिट बना दी ही इसी दो से तीन महीने के अंदर। एंड इसमें हमने अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किया, किसी में दो सौ, किसी में चार सौ, किसी में पाँच सौ, किसी में हजार तक परसेंट तक। यानी कि दोस्तों हम बात करेंगे वन एक्स से लेके फाइव एक्स टेन एक्स तक की हमने प्रॉफिट बुकिंग किसी किसी कॉइन पे की है, डेफिनेटली की है। अगर आप मेरे साथ लॉन्ग टर्म से जुड़े तो डेफिनेटली आप भी प्रॉफिट पे होंगे। तो भाई डरते नहीं है, सिचुएशन जो भी हो उसको हम टैकल कर लेंगे। एंड अगर हम बात करेंगे यहाँ पर अपडेट की, तो अपडेट रहेंगे तो डेफिनेटली हम ये चीजों को करेंगे। देखिए अभी यूएस जो सीपीआई डेटा कल को डेट में आया वो 3.1, अगली बार से और भी नीचे आया। लास्ट टाइम आया था दोस्तों 3.2, तो ये पॉजिटिव है मार्केट के लिए। ऊपर से अगर हम बात करेंगे यहाँ पर रिसेंटली कूकॉइन को ऊपर भी यहाँ पर एलिगेशन चार्जेस लगाया गया, बट उसका ज्यादा असर नहीं पड़ा। बट करंट टाइम में जो मार्केट का कंडीशन है, सिचुएशन बन रहा है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा बीटीसी 49,000 48,000 के आसपास ही है। वेयरएज अगर हम बात करेंगे most of the crypto currency में रेड जोन बनता हुआ दिख रहा है। क्यों? तो भाई देखिए संडे, मंडे, आज वेडनेसडे, तीन दिन हो गया है कंटिन्यूअसली प्राइस में थोड़ी डंप आ रही है। मार्केट में यहाँ पर क्या हो रहा है, करेक्शन आ रहा है। तो यहाँ पर Altcoins में आ, मतलब अच्छी खासी गिरावट देखने मिल रही है। एंड इसी चीज का मैंने आपको बताया था कि ऑल्ट कॉइन के बैंड बजेंगे अगर बीटीसी यहाँ पर गिरा, तो उसके अकॉर्डिंग हम प्रिपेयर थे, तो हमको कोई डरने वाली सिचुएशन है नहीं। हमने ऑलरेडी काफी सारे प्रॉफिट बुकिंग की है। At the rate of BTC जब 44,000 पे था तब हमने बहुत सारे न्यू कॉइन पे एंट्री बनाई थी एंड उसको प्रॉफिट भी बुकिंग की। अब इस बार कौन कौन से टोकन को हमें देखना है एंड उठाने के लिए भी रखना है, तो भाई देखिए सबसे पहले बात करूंगा, अगर मार्केट अच्छी खासी करेक्शन जाती है तो आपको डेफिनेटली SOL पे नजर रखना है, DOGE कॉइन पे नजर रखना है, ठीक है। उसके बाद आपको ओपी पे नजर रखना है, ऑप्टिमिज्म। उसके बाद आपको नजर रखना है दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बात करूं एआरबी पे, देन आपको यहाँ पर नजर रखना है दोस्तों आ, अगर मैं बात करूं लिंक पे, तो ये कुछ कॉइन है जो कि आपको इस बार अगर मैं बात करूं और एक कॉइन छूट गया आईएनजे, ठीक है। इस तरीके से काफी सारे कॉइन्स है एंड हम रेगुलर अपडेट पे एक सीरीज भी बनाएंगे कि अगर डीप में मिलता है तो कौन से कॉइन उठाएंगे। बट आज के लिए यहाँ पर मैं बात करूंगा ये जो कॉइन्स है, ये अगर मैं बात करूं फिर से अच्छी खासी रिकवर एंड बुल सेंटीमेंट देने वाले हैं। तो डेफिनेटली इन सब कॉइन आपको अगर रेंज में मिलता है तो आप उठाइए, ठीक है। अब यहाँ पर बात कर रहे थे दोस्तों, सबसे पहले बात कर ली bitcoin की ईटीएफ को लेके क्या कुछ चल रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं भाई, काफी अच्छी बात है कि यहाँ पर तीसरा मीटिंग हुआ है दोस्तों bitcoin ईटीएफ का। जैसे देख सकते हो, SEC held meeting with BlackRock to discuss its spot ETF. And यहाँ पर देखते हैं ये थर्ड नंबर का मीटिंग है, थर्ड टाइम, मतलब ये सिटी एक्सचेंज एंड अगर मैं बात करूंगा ब्लैक रॉक के बीच में ये थर्ड मीटिंग है जो कि कल के डेट में कंडक्ट हुआ था, येस्टरडे को कंडक्ट हुआ था। एंड अच्छी खासी चीजें हमें बहुत जल्द देखने मिलेगी एंड बहुत जल्द देखने मिलेगी तो डेफिनेटली बहुत जल्द आ, मतलब यहाँ पर देखिए अभी अप्रैल जनवरी के ऑनवर्ड्स हमें अच्छी खासी, जनवरी फरवरी का ऑनवर्ड्स हमें बहुत अच्छी खासी मार्केट की सिनेरियो बनता हुआ दिखेगा। एंड जनवरी तक अगर bitcoin की ईटीएफ अप्रूव हो गई तो भाई सोने पे सुहागा एंड वल्ले वल्ले वाली सिचुएशन आ जाएगी, पता भी नहीं चलेगा भाई कौन से कॉइन में कितना आग लगेगी। अब यहाँ पर बात करेंगे इसी के साथ देखिए सेक ने यहाँ पर मीटिंग कंडक्ट किया था Grayscale, Fidelity and Franklin Templeton during this week. मतलब तीनों ये जो बड़े आ, नामी धामी कंपनी है, जायंट्स है, अगर मैं बात करूं इन्वेस्टमेंट कंपनी है, एजेंसीज है, इनके साथ यहाँ पर बात करूंगा तो आप bitcoin ईटीएफ को लाइन अप करने के लिए कि कब किसको किस तरीके से अप्रूवेशन मिल सकता है उसको लेके भी इसी लास्ट वीक में मीटिंग कंडक्ट किया गया है। तो भाई डेफिनेटली ये चीजें हैं कि कुछ पॉजिटिव चीजें न्यूज हमें देखने मिल सकती है एंड अगर मिल गई तो भाई बूम हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर बात करेंगे, जैसे कि मैं बात कर रहा था कि आ, बोन को लेके क्या अपडेट्स है, तो भाई यहाँ पर सतोशी कुशामा ने कुछ ही टाइम पहले आप देख सकते हो तेरह तारीख को मतलब बोन की लिस्टिंग की बात की है। कू कॉइन ने यहाँ पर लेयर टू कॉइन्स और मीम कॉइन की लिस्टिंग की बात की, तो उसके ऊपर कंडक्ट किया, मतलब उसके ऊपर रिप्लाई किया है कि both both in the sense अगर हम बात करेंगे जो लेयर टू का कॉइन है और मीम कॉइन है वो सिर्फ और सिर्फ अगर हम आज के टाइम पे देखेंगे तो बोन कॉइन है जो कि दोस्तों शिबेरियम लेयर टू का नेटिव टोकन है। तो भाई डेफिनेटली ये चीजें हैं कि भाई आ, मतलब बोन की डेफिनेटली एक अच्छी खासी डिमांड बढ़ेगी, वो चाहे कू कॉइन पे लिस्टिंग हो ना हो, ओवर द टाइम हमें बोन एक अच्छा खासा प्राइस जोन पे ट्रैवल करता हुआ दिखेगा एंड बुल सेंटीमेंट पे तो डेफिनेटली एक काफी तगड़ा रिटर्न देगा। इसी के साथ जैसे कि मैं बात करता करंट टाइम में अगर आप देखोगे 73 के आसपास है मार्केट का, यहाँ पर अगर हम बात करेंगे एस की 73 का चल रहा है, बट कोई नहीं, अच्छी खासी पोजीशन पे है। एंड जैसे कि हम बात करते हैं FLOKI INU, तो भाई FLOKI INU डेफिनेटली कुछ करेगा ही करेगा, तगड़ा करेगा एंड एक्सप्लोसिव कुछ करेगा, क्योंकि यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आ, मतलब इस बार की BULLRun पे देखिए FLOKI INU टोकनिफाई ये काफी कमाल करेंगे। क्या रीजन है तो भाई देखिए FLOKI INU की जो कैंपेनिंग है ये काफी बड़ी हद तक करते हैं। जब भी ये कैंपेन करते हैं, कहीं पर भी कैंपेन करते हैं, एडवर्टाइजमेंट करते हैं, वो काफी लार्ज स्केल पे करते हैं। एंड जब लार्ज स्केल पे ये चीजें होती है तो डेफिनेटली एक समय में उन सबका प्राइस बढ़ना डेफिनेटली श्योरिटीज के साथ आपको मिल सकता है। जैसे कि यहाँ पर बात करेंगे 2024-25 के अंदर FLOKI INU का प्राइस में एक मासिव ग्रोथ आ सकता है, क्योंकि आ, मतलब बियरिश सेंटीमेंट में अगर FLOKI INU में इतनी अच्छी खासी आ, मतलब डिटेल के साथ अगर मैं बात करूं रिकवरी एंड अगर मैं बात करूं यहाँ पर जो एडवर्टाइज कैंपेन एंड जो भी कुछ चल रहा है वो इतना अच्छा चल रहा है, तो डेफिनेटली एक बुल सेंटीमेंट में FLOKI INU की जो परफॉर्मेंस होगी वो मतलब अगर मैं बात करूं काफी हद तक एक बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस, एक्सप्लोजिव परफॉर्मेंस देने वाला है। तो भाई FLOKI INU होल्डर्स टेंशन नहीं लेने का, FLOKI INU का जो भी प्राइस अभी चल रहा है वो डेफिनेटली 120 एक मतलब मासिव लेवल का रिटर्न हमें दे सकता है। नेक्स्ट जैसे कि मैं बात कर रहा था क्लासिक luna COIN की, तो भाई क्लासिक luna COIN की देखिए रिसेंटली हमने कुछ चीजें नोट की हैं कि क्लासिक luna COIN में मतलब बर्निंग का रेशियो धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है। बीच में क्लासिक luna COIN की बर्निंग यहाँ पर आ, बहुत ही स्लो हो चुकी थी, बट फाइनली इसकी बर्निंग रेशियो इंक्रीज हो गया। लास्ट टाइम बहुत अच्छी खासी बर्निंग थी एंड नेक्स्ट मंथ देखते हैं क्या बर्निंग आता है। बट अगर हम बात करेंगे क्राकेन में ये डीलिस्ट था, क्राकेन ने इसको लिस्ट किया है, कॉइन डीसीएक्स में डीलिस्ट था, उस पर भी अगर हम बात करेंगे LUNC लिस्ट किया गया है। तो अब टाइम है यहाँ पर मतलब कॉइन बेस की रीलिस्टिंग का, कॉइन बेस में भी शायद बहुत जल्द हमें LUNC लिस्ट होता हुआ दिख सकता है। एंड डेफिनेटली चीजें ये है कि BULLRUN पे जो प्राइस चल रहा है, आपने झलक देख लिया होगा कि रिसेंटली इसका प्राइस लगभग चार गुना पांच गुना हो गया था, 0.6 से लेकर 25, 26, 30 के आसपास चला गया। तो ये मान के चलो पांच गुना हो गया है। तो भाई 5x जाना कोई बड़ी बात नहीं होती है अगर हम बात करें क्रिप्टो मार्केट में कोई कॉइन के लिए। 5x 10x भाई ये तो यूं चले जाएंगे। वही चीज मैं आपको बहुत दिनों से समझा रहा हूं कि कोई भी रद्दी से रद्दी टोकन उठा के रख लो अपने पोर्टफोलियो में, वो एक बुल सेंटीमेंट में मतलब जो कि थोड़ी बहुत चर्चा में है। ऐसा नहीं कि आप आ, किसु इनु लेके उठाओगे, सैतामा इनु लेके उठाओगे, आ, मतलब बहुत सारे ऐसे फालतू टोकन है जिसपे हमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, बट जिनकी थोड़ी बहुत मार्केट में फेस वैल्यू है एंड जो थोड़ी बहुत चर्चा में रहते हैं, जो हाईलाइटेड टोकन्स है, उन पे अगर आप इन्वेस्टमेंट बनाते हो तो डेफिनेटली 5 टू 10x की रिटर्न। एंड जैसे कि मैंने लास्ट एक वीडियो पे बताया था कि भाई एक करोड़ इस बार की BULLRUN पे छापेंगे, तो वो वाली वीडियो नहीं देखी तो जाके देख लीजिए कैसे और किस तरीके का स्ट्रेटजी बना है वो आप देख सकते हो। बाकी दोस्तों ये थी मॉर्निंग अपडेट्स। आज की वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं, बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, नमस्कार।